नमस्कार दोस्तों सनातन लॉजिक में आपका स्वागत है अद्रक तो रोज मर्रा की जिंदगी में सबके ही घर में काम में आती है चाय में डाली जाती है सबजियों में भी डाली जाती है अद्रक दो तरह से मार्केट में मिलती है एक तो अद्रक की गांट मिलती है और दूस का पाउडर किसी वीपनसारी की दुकान पे मिल जाता है इसी तरह से मारकेट में सोट का पाउडर भी मिलता है सोट भी अद्रक का ही एक रूप समझ लीजिए अगर आपके पास अद्रक नहीं है सोट का पाउडर है तो आप उसे भी काम में ले सकते हैं अगर आप सोट के अद्रक को तो आप ये समझ लें कि इंसानों के लिए प्रकती का बर्दान है। बहुत सारी बीमारियों को सही कर सकते हैं। ये खासी में बहुत फायदा करती है। लेकिन आप सोचेंगे कि इसको खाया कैसे जाए। जब आपको खासी की दवा के रूप में अद्रक काम में लेनी हैं। तो आप ग्रेटर से इसे ग्रेट कर लीजिए। अब आप ये भी जा चाहेंगे कि कितनी क्वांटिटी में ग्रेट करें और कितना शहद मिलाएं। अगर ग्रेटर अद्रक आपके पास एक चम्मच हैं तो उसमें डेर चम्मच शहद मिलाएं। अच्छी तरह से शहद मिलाके उसको तीन हिस्सों में बांट लीजिए। सुबे, दोपहर और शा आपकी खासी जड़ से खतम हो जाएगी। जो लोग अद्रक का फाइवर नहीं खा सकते हैं, उनके लिए एक और तरीका है। वो अद्रक का रस निकाल लें, एक चम्मच रस में, एक चम्मच शहद मिलाएं और उसको दिन में तीन बार चाटें। इसी तरह से दूसरे दिन, दूसरा तैयार करें। मैं आपको अभी और भी तरीके बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि एक किस किस बीमारी में कैसे कैसे फायदा करती है। अगर आपके कफ बहुत ज़्यादा जमा हुआ है, तो आप ये भी कर सकते हैं, गैस जलाके उसके उपर कढ़ाई चड़ाएं और उसमें दो चार ड्रॉप घीके डालें और उसमें डाल दें आप 50-70 ग्राम गुण और उस गुण में एक चम्मच अदरक का या सोट का पाउडर डालें और उसे तब तक पकाएं ज़त तक वे जमने की इस्तिति में ना आ जाएं। फिर उसे एक प्लेट में निकालके ज जम जाती है और बिलकुल टॉफी की तरह से लगती है। इस तरह से अगर आप अदरक का प्रियोग कर रहे हैं तो आपको रोज बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। एक दिन बनाईए तीन-चार दिन तक खा सकते हैं। अगर बच्चों को खासी हो गई है तो बच्च इस टॉफी को बड़े शौक से खा लेते हैं। अगर किसी को भूक नहीं लगती है इसका मतलब उसके पेट में मल जमा हुआ है। अगर आप अदरक का इस तरह से सेवन करेंगे अदरक के छोटे-छोटे टुकडे करके उसमें थोड़ा सा नमक डालके आप रख लीजिए औ और आठ दिन तक इसे सुबह शाम खाईए। तो आपकी आतों में जो मल इधर उधर चिपक जाता है वह बाहर निकल जाएगा और हमारा पेट साफ हो जाएगा। पेट साफ होने से हमें भूक लगने लगती है। अगर किसी को अपच बहुत रहती है भोजन पश्ता ही नही है बार बाद ऐसे डिटी होती है खटी खटी डकारे आती है उन लोगों को अधरक अजवाइन सेंधा नमक और नीवू का रस मिला के अधरक का सेवन करना चाहिए। इसे आप ऐसे तयार कर सकते हैं एक छोटी सी गाट अधरक की लीजिए उसमें आधा चमच अजवाइन मिल चाहिए और एक नीवू का रस मिला दीजिए ये बिलकुल अधरक का अचार जैसा लगता है और ये हमारी सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद है आप इसे खाने के साथ भी खा सकते हैं आप इस तरह अधरक का ज़्यादा अचार भी बना के रख सकते हैं इसमें नीवू का रस पड़ा हुआ है इसलिए ये खराब तो होगा नहीं एक महिना 15 दिन जितने दिन के लिए चाहे आप इसे बना के रख सकते हैं इस तरह से अद्रक का सेवन करने से पाचन क्रिया बिलकुल दुरुस्त रहती है और पेट के अंदर जो वेस्ट मटीरियल होता है वो बाहर नि दिन लिद्रक आपका चहरा अगर हमेशा मुर्जाया मुर्जाया रहता है आप ठके ठके से रहते हैं तो आप खाली पेट अद्रक के पानी का सेवन कर सकते हैं एक ग्लास पानी गैस पर चढ़ाइए और उसमें एक चोटा सा टुकड़ा बारीक बारीक काट के अद्रक का इस तरह अद्रक की चाय बनाकर आपको सुवे सुवे खाली पेट पीनी है, आप देखेंगे आपके चहरे की चमक कितनी अच्छी हो गई है, ये प्रिक्रिया आपको एक महिने तक करनी पड़ेगी, अद्रक से कोई नुकसान तो होता नहीं है, हम चाय में डालके रोज पीते ही है, सर्दियों में अधिक सर्दी होने के कारण सबको सर्दी जुखाम हो जाता है, तब हम अद्रक बाली ही चाय पीते हैं, अद्रक वाली चाय से हमारा सर्दी जुखाम तुरंत सही हो जाता है, ले बहुत फायदे मंद है अधरक का नियमित सेवन करने से हमारा कॉलस्ट्रोल लेवल मेंटेन रहता है क्योंकि अधरक से ब्लट सर्कुलेशन बिल्कुल सही हो जाता है इसलिए दिल के रोगियों को भी अधरक का सेवन करना चाहिए अधरक का नियमित सेवन करने से मोटापा कम होता है आप एक गलास दूद में 1.5 इंच अधरक का टुकड़ा डाले और दूद को उबाल उबाल के आधा कर ले आधा करने के बाद आप पिए आप देखेंगे कि आपकी चर्वी पिगलने लगी है और आप दुबले होने लग ग दुख जाता है तो हकलाहट की समस्या का भी समाधान करती है अधरक अधरक हमारी सेहत के लिए गुणों की खान है ये समझ लीजिए कि मैजिक है अधरक वाला पानी पीने से हमारा ब्लड सर्कुलेशन बिलकुल सही रहता है इस कारण ब्रेन बिलकुल संतुलित रहता है तो तो हम लॉजिकल सोच सकते हैं, अदरक का सेवन आप इस तरह से भी कर सकते हैं, अदरक और हरी मिर्च का अचार बना लें, और रोज उसे खाने के साथ खाए, अदरक हर तरह से फाइदे मन्द हैं, अगर आपके दातों में बहुत दर्द हो रहा है, तो अदरक दात के दर्द क को भी सही करती है, आप ऐसा करिए कि एक चम्मच अदरक का रस निकालिए और उसमें नमक मिला के अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, और उस मिक्चर को आप जिस जगह आपके दांत में दर्द हो रहा है, बहां पर लगा लीजिए, आट-दस दिन में दातों के दर्द की सम बिलकुल समाप्थ हो जाएगी, अगर किसी के मुँ से बदबु आती है, तो उसे भी अदरक का सेवन करना चाहिए, अदरक का सेवन करने से मुँ में बदबु नहीं आती है, जब हमारी हड़ियों में बहुत दर्द होता है, मास पेशियां सिकुडने लग जाती है, तब हम अदरक का सेवन घी के साथ में करना चाहिए, वो आप कैसे करेंगे, मैं आपको बता रही हूँ, आप एक कड़ाई में घी डालिए, और जब घी खूब गरम हो जाए, तब उसमें थोड़ा सा गुर डाल दीजिए, और एक दो चम्मच अदरक का पाउडर डाल दीजिए, औ हड़ियों का दर्द, मास पेशियों का सिकुड़ना सब बंद हो जाएगा, अदरक डाइबिटीज वालों के लिए भी बहुत फायदे मंद है, जब डाइबिटीज की बीमारी पुरानी से पुरानी होने लगती है, तो हमारी पाचन शक्ती धीमी पड़ जाती है, इसलिए डाइबिटीज वालों को सबजी में डालके या किसी भी तरह से अदरक रोज खानी चाहिए, इससे उनका डाइजेशन मेंटेन रहता है, जिनको दमा की प्रोबलम है, वो भी अदरक और शहद मिक्स करके खाएंगे, तो उनकी दमा की प्रोबलम सही हो जाएगी, कुछ ऐसे घरेलू उपचार कर लेने चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है, अदरक का सेवन करने से, बीपी भी कंट्रोल रहता है, बढ़ता नहीं है, क्योंकि अदरक हमारे बलड सर्कुलेशन को सही करती है, बलड सर्कुलेशन सही रखने से, जिसको माईग्रेन का दर्द होता है वो भी सही हो जाता है अदरक का सेवन करने से, पीरियट के दोरान जिनके पेट में बहुत दर्द होता है, उनका दर्द भी सही हो जाता है, उनको करना ये है कि वे हलवा बनाए और उसमें गुड और सोंट डाले, सोंट का पाउडर मार्केट में आसानी से मिल जाता है, एक दो बार गुड का हलवा बना के खाकर देखिए और मुझे बताईए कि आपको कितना फायदा हुआ मिलते हैं ऐसे ही एक और अच्छे वीडियो के साथ तक तक आप अपना ध्यान रखना चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए इससे हमारे हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएंगे और बेल आइकन को दवाना ना भूले इस वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिए जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाब मिल सके